लेवर्बरण्स वोगाते हैं आप सभी का अप सभी का पसंदा यूट्यूब चैनल राय यूटिशनल में मित्रों आज हम बात करेंगे बहुत इंपोर्टन जी के पॉइंट आफ विव से आपके प्रश्णों की परिक्षा में पूछे गए अध्यन के उपर यानि स्टडी के उपर आपके प्रश्ण की इन पार्टिकुलर चीज की स्टडी को क्या बोलते हैं इस पार्टिकुलर चीज को स्टडी को क्या बोलते हैं यानि की पक्षियों के अध्यन को क्या बोलते हैं कौकों के अध्यन को क्या बोलते हैं मक्षलियों के अध्यन को क्या बोलते हैं तो ये मैंने बहुत जादा नहीं specific ही जो बार-बार question repeat हुए है आपके exam में उन्हीं का समायत किया है और इन्हें आप रट लीजें क्योंकि यहीं परिक्षा में आपके आएंगे ही आएंगे यहां से एक दो number आप fix करके जाएगा बाकि इसकी पूरी PDF हम अपने टेलिग्राम गुरूप में आप सबीक पता है अपने टेलिग्राम गुरूप में available करा देते हैं हमारे टेलिग्राम गुरूप का नाम है RAI Rai Educational जिस नाम से हमारा चैनल चलता है यह YouTube का तो RAI नाम का logo आप सर्च कर लीजेगा अपने टेलिग्र इंग्लिश के हों हिंदी को आपको दोनों लोगों के लिए लापरद होगा तो चलिए पूरा इमेज के साथ सारी स्टडी को हम लोग रीड करते हैं और मैक्शम शेयर कर दीजेगा अब एक एक चीज़ को स्पेसिफिक लिए हम लोग पढ़ते हैं थोड़ा इसको सौट कर लें ताकि आपको अच्छे से समझ में आए तो हिंदी में बात करूंगा फिर उसी चीज़ को इंग्लिश में बात करूंगा तो पक्षियों के अध्यन को क्या कहते हैं पक्षियों के अध्यन को यानि जो चिणिया रहती हैं चिणिया रानी बड़ी से यानि अंडे दिये जारवाला जो आपको music आता होगा mind में तो पक्षियों के अध्यन को बोलते हैं और निथो लॉजी क्या बोलते हैं और निथो लॉजी इसको आप English में भी देख सकते हैं इसको बोलते हैं और निथो लॉजी स्पेलिंग भी आप मैच कर सकते हैं और इतनी रंगीन पीडियेफ आपको हमारे टेलिग्राम ग्रूप में मिल जाएगी तो फ्री में जॉइन हो जाएए और फ्री में सर्विस पाईए और अपनी परिक्षा को और भी दमदार तरीके से आगली बात करते हैं पुस्पों का अध्यन यान्ही फूलों का जो अध्यन होता है उसको क्या इं तो लोजी ताकि आपको कोई भी टरंसलेशन में प्रॉबलम ना हो तो इस्टेडी ओफ लावर्स बोलते हैं एंध्यन क्या कहा जाता है क्या बहुते हैं माइकोलॉजी क्या और इस्टी को इंग्लिश में बोलते हैं स्टडी ओफ फंजाय स्टडी ओफ फंजाय होता है माइकुलाजी ठीक है तो बोथ हिंदी और इंग्लिश में यह वीडियो चल रही है आप सभी के लिए बहुत जादे इंपॉर्टेंट है अगला है शहवालों का अध्यन क्या कहा ज चलते है फलो का द्धयां बनाना हो गया क्राप्स हो गयां तो इन सारों का गया यह कि क्या आता है marrying currently प्लाजी के इंत्रगा आता है इसी को इंग्लिश में पिस्छर्ई इस्वाव स्टन का अध्यनि मश्ट्जियों को पालने के जो अणिगर आता कीट पालन का अध्यन जो होता सको क्या बोलते हैं सेरी कल्चर क्या बोलते हैं सेरी कल्चर कोशन बहुत बार आ चुका है इसलिए बहुत इंप्रस नहीं ले गाए क्योंकि आपके कोशन जो important मनते उन्हीं को तो पढ़ना है हमको क्योंकि हम स्मार्ट अपनी मेनत के उपर focus करते हैं हम लोग लाड जो होता है मेनत या जो हार्ड लेबर की तरफ बहुत जादा focus नहीं करते हैं क्योंकि हमको एक ही बार में इतनी मेनत करनी है पुरी focus तरीके से कि हमारे exam निकल जाए कि attempt में हमको बहुत जादा attempt भी नहीं देकर बैठना है तो study of silk mouth या silk warm जो होता है इसको बोलते हैं हम लोग seri culture ओके next आपका मंदमक्खी पालन यह question भी confusion नहीं करना है एपी कल्चर अब जब भी आप एपी कल्चर पार करेंगे इस पिक आपके दिमाग में आएगी मंदमक्खी सहद लिए हुए और study of beekeeping बोलते हैं एपी कल्चर क्या बोलते हैं एपी कल्चर इतनी छोटी सी वीडियो थी जिसमें बहुत ज्यादा होंगे साथ आठ आपके study होंगे अध्यन होंगे कल्चर होंगे जिसको आप बातचित करते हैं और इनहीं से प्रशन आपके एक्जाम में आएंगे आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई है पसंद आई हो तो आपके अधिक्राम ग्रूप राइजुकेसन से चुड़ जाएक और चैनल पर नहीं है तो चैनल सस्क्राइब कर लिजेगा और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा थेंक्यू सो माच